Hello guys, welcome back to channel. दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे कि assam rifles में अगर 2021 में अगर भर्ती होता है और इसमें आप लोगों का क्वालिफिकेशन मतलब आ, सारा जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो किस तरह से होने वाला है, तो वो सारा डिटेल्स में बताने वाला हूँ आप लोगों को, ठीक है। तो वीडियो स्किप मत करना और वीडियो पे बने रहना, तो आप लोगों का पूरा डाउट जो है आप लोगों को क्लियर करने वाला हूँ। तो चलिए आज का वीडियो शुरू कर देते हैं। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना नए नए वीडियो की जॉब की नोटिफिकेशन वीडियो मिलने के लिए, ठीक है। और एग्जांपल के हिसाब से मैंने एक जो 2017 में भर्ती हुआ था तो उसका एक मैंने आ, क्या लिया है, सॉरी पीडीएफ जो है नोटिफिकेशन पीडीएफ वो लिया हूँ, ठीक है। तो इसमें सारा सब कुछ है, कौन सा पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, ठीक है। और इसमें <clears throat> ऑनलाइन और ऑफलाइन होता है, लेकिन अभी से अभी एक साल से मतलब ऑनलाइन ही स्टार्ट कर चुका है assam rifles भी, ठीक है। और assam rifles का अगर आप लोगों को बहुत सारा जानकारी चाहिए तो आजकल तो मतलब यूट्यूब पे भी सारा वीडियो मिल जाता है। तो ऑफिशियली नोटिफिकेशन अगर देखना है तो आप लोग assam rifle dot G O V dot in ये गूगल पे सर्च करके इसके ऑफिशियल वेबसाइट में जाके आप लोग ज़रूर देखिए, ठीक है। आ, उसके बाद ऑनलाइन और ऑफलाइन होता है अगर होता है तो, और लेकिन एक साल से मतलब ऑनलाइन ही ओनली डेटा है अप्लाइंग की मोड, ठीक है। और उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद आप लोगों को जो है एडमिट कार्ड दिया जाता है, ठीक है, साथ साथ दिया जाता है। लेकिन नेक्स्ट टाइम अगर अभी पता नहीं कि एडमिट कार्ड आगे देगा ये अप्लाई करने के टाइम में ही देगा या और अप्लाई होने के बाद एप्लीकेशन डेट क्लोज होने के बाद देना है या देगा, इसका कोई आता पता नहीं है, ठीक है। लेकिन पहले तो हमने जब फॉर्म आप लोग का कंप्लीट हो जाता है तो वहीं पे आप लोग का डेट भी आ जाता है और वही आप लोग का एडमिट कार्ड बन जाता है, ठीक है। तो assam rifles में जब आप लोग को कोई भी फिजिकल क्या वगैरह होता है तो वो यहाँ पे है, उन्होंने एड्रेस दे रखा है, सीरियल नंबर भी, सेंटर की मतलब किस किस सेंटर में रैली होता है। तो डिफू आसाम में ही है और लोकरा आसाम में होता है और थर्ड माइल दीमापुर नागालैंड में होता है और जोरहाट आसाम में होता है, सिलचर आसाम में भी होता है और मेघालय shillong में भी होता है, ठीक है। मतलब इन जो छः सेंटर है तो इसमें से ही आप लोगों का फिजिकल होता है, ठीक है। तीन सेंटर में आप लोगों का खुद का स्टेट में नहीं मिलेगा। अगर जो लोग नॉर्थ ईस्ट के अंदर है तो आप लोगों का खुद का स्टेट में भी आप लोगों को मिल सकता है, लेकिन इसमें भी कुछ टर्म एंड कंडीशन होते हैं और सेंटर ओनली फाइव ही दिया गया है और ज़्यादा अभी तक आ, मतलब अवेलेबल नहीं किया है उन्होंने, ठीक है। तो इसमें आप लोग को फाइव किलोमीटर होता है रनिंग और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट वगैरह सब कुछ होता है इसमें सभी फोर्स की तरह। और उसके बाद आप लोग को जो क्वालिफिकेशन वगैरह मिनिमम टेन पास होना चाहिए, ठीक है। और इसमें सभी डिपार्टमेंट के जैसे ही एक सर्विसमैन हो, एस टी एस सी हो, सभी के लिए जो है रिलैक्सेशन वगैरह मिल जाता है, ठीक है। और उसके बाद हाइट देखो वन सेवेंटी सेंटीमीटर जो है मेल के लिए चाहिए ऑल ओवर इंडिया के लिए, ठीक है। अगर आप अगर नॉर्थ ईस्ट से है और और फीमेल के लिए वन फिफ्टी सेवन है ऑल इंडिया के लिए, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है आप लोगों को, आ, आ, इसमें जो है चेस्ट वगैरह देखो, चेस्ट वगैरह यहाँ पे दिया है मेल फीमेल के लिए कितना है। और उसके बाद नीचे हम लोग देखते हैं minimum height of candidate falling in the categories of, मतलब आप अगर Gorkhalis, Kumaonis, Dogra, Maratha and other candidate हो और या तो नॉर्थ ईस्ट का जितना भी स्टेट है और जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, तो उनके लिए जो स्पेशली दिया गया है वो 165 होना ही चाहिए, ठीक है, मेल के लिए। और फीमेल के लिए जो है 155 सेंटीमीटर है, 78 जो है आप लोगों का चेस्ट है, ठीक है। और उसके बाद हम लोग आगे देखते हैं कि क्या है मिनिमम जो candidate belong to schedule tribe, मतलब 162 होने से भी चल जाता है, ठीक है। जो लोग शेड्यूल ट्राइब होते हैं उनके लिए है स्पेशली है। और इसमें देखो चेस्ट नंबर, चेस्ट भी बहुत कम है इसमें, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं खुद ही। और उसके बाद डिवीजन स्टेट रीजन हाइट, मतलब यहाँ पे सब कुछ दिया रखा है। और उस, उसके बाद मैंने पहले आप लोगों को बता दिया कि मेल के लिए फाइव किलोमीटर होगा, ये तो ऑल सभी कैंडिडेट के लिए, ठीक है, इसमें कोई भी कैटेगरी के लिए अलग-अलग नहीं है। और फीमेल के लिए जो है 1.6 किलोमीटर है, जैसे कि हम लोग आर्मी में दौड़ते हैं उसकी जैसे है। और इसमें आठ मिनट थर्टी सेकेंड दिया जाता है, ठीक है। और जो मेल के लिए जो है ट्वेंटी फोर मिनट दिया जाता है टाइम <clears throat> Assam rifle में। और उसके बाद राइटिंग टेस्ट, राइटिंग टेस्ट वगैरह सब कुछ होता है, ठीक है, आप लोगों को सभी को पता है। हंड्रेड मार्क होता है उसमें से। और ये देखो ex serviceman for general ex service candidate के लिए thirty five percent enter in next level I details medical examination. However, the final selection will depend on your position candidate in merit list के अकॉर्डिंग ही आप लोगों का जो है सब कुछ होता है। और ट्रेड टेस्ट भी दिया जाता है इसमें, ठीक है, आप सभी को पता है assam rifles में ट्रेड टेस्ट भी होते हैं। आप जिस ट्रेड में जाना चाहते हैं। और ये दोस्तों स्पेशली जो लोग ट्रेड और technical के लिए जो है उनके लिए ओनली, ठीक है। बाकी जीडी वाला तो आप सभी को पता है कि वो तो एसएससी की तरफ ही होता है। तो अभी देख सकते हैं हम लोग हिंदी ट्रांसलेटर के लिए जो है मेल के लिए, और इसमें मास्टर डिग्री आप लोग को होना चाहिए। और उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं हम लोग रिलीजियस टीचर के लिए जो है इसमें ग्रेजुएशन इन माध्यमिक माध्यमिक इन संस्कृत और भूषण इन हिंदी, ये सब क्वालिफिकेशन आप लोग को होना चाहिए। बिल्डिंग एंड रोड, तो बिल्डिंग एंड रोड पोस्ट के लिए जो है आप लोग को मैट्रिक और equivalent from a recognise board of university, मतलब डिप्लोमा सिविल सिविल इंजीनियरिंग आप लोग को होना चाहिए, कौन सा भी इंस्टीट्यूट है। उसके बाद जो है स्टाफ नर्स के लिए जो है, स्टाफ नर्स के लिए मेट्रिकुलेशन होना चाहिए, साथ में डिप्लोमा इन नर्सिंग मतलब नर्सिंग आप लोग को होना चाहिए, ठीक है। और एज लिमिट देखो, एज लिमिट भी यहाँ पे दिए गए हैं एटीन टू ट्वेंटी थ्री आपका रिलीजियस टीचर के लिए, बिल्डिंग एंड रोड के लिए भी एटीन टू ट्वेंटी थ्री और नर्स के लिए, स्टाफ नर्स के लिए जो है एटीन टू ट्वेंटी फाइव दिया गया है। और उसके बाद आगे देखते हैं क्लर्क के लिए जो है दोस्तों, तो सबसे ज़्यादा है जो है क्लर्क की पोस्ट की है, पूछा जाता है मुझे। इसके लिए आप लोग को टेन प्लस टू होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद skill test, norm test, computer, English typing आप लोग को होना चाहिए। और मिनट में आप लोग को हिंदी टाइपिंग जो है थर्टी वर्ड पर मिनट में होना चाहिए, thirty five word per minute in English, मतलब इंग्लिश हिंदी में ही आप लोग को आना चाहिए, ठीक है। तो ये सब आप लोग को देखना है। और इसमें जो है आप कौन सा भी स्ट्रीम का है वो चल जाएगा, साइंस और जो भी हो। पर्सनल असिस्टेंट के लिए जो है इसमें आप लोग को इस ट्वेल्व पास ही आना चाहिए, साथ में स्किल टेस्ट वगैरह होता है कंप्यूटर का, और डिक्टेशन टेन मिनट का होता है, एट्टी वर्ड आप लोग को आंसर देना चाहिए, ठीक है। ट्रांसक्रिप्शन टाइम भी होता है इसमें फिफ्टी मिनट मिल जाता है इंग्लिश, और सिक्सटी फाइव मिनट इन हिंदी, मतलब दोनों के लिए दिया जाता है। और उसके लिए आप लोग को जो है एटीन टू ट्वेंटी फाइव जो है एज लिमिट मिल जाता है। और इलेक्ट्रिकल फिल्टर सिग्नल के लिए जो है टेन प्लस होना चाहिए, साथ में आप लोग को जो है साइंस, मैथ और इंग्लिश सब्जेक्ट आप लोग को पास किया होना चाहिए। Ten vacancy are reserve for ex serviceman, मतलब ये सब आ, तो बाकी के लिए है। और इसमें आप लोग को जो है इस पोस्ट के लिए जो है एटीन टू ट्वेंटी थ्री तक आप लोगों का एज लिमिट दिया जाता है। और लाइनमैन फील्ड के लिए जो है देखो टेन पास मांगा जाता है, और आईटीआई का आप लोग का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है, इलेक्ट्रिशियन में। और एटीन टू ट्वेंटी इसका जो एज लिमिट है। और रेडियो मैकेनिक के लिए जो है टेन प्लस टू मांगा जाता है, मतलब ट्वेल्व प्लस आप लोग को होना चाहिए। और डिप्लोमा आप लोग को तो आना करना ही चाहिए, डिप्लोमा सर्टिफिकेट होना चाहिए रेडियो एंड टेलीविज़न टेक्नोलॉजी और इलेक्ट्रॉनिक और टेलीकम्युनिकेशन और कंप्यूटर और इलेक्ट्रिकल, मतलब इनमें से अगर कोई भी आपने करके रखा तो आप इसके लिए एलिजिबल है। Eighteen to twenty three years तक एज लिमिट दे सकते हैं। और उसके बाद आर्मर के लिए जो है टेन पास होना चाहिए आप लोग को सिंपल, तो आप एलिजिबल है, ठीक है। और उसके बाद हम लोग नीचे देखते हैं नेक्स्ट ये क्या है, इंजीनियरिंग आर्टिफिशियल। इसके लिए देखो आप लोग देख सकते हैं टेन प्लस होना चाहिए, साथ में आईटीआई का होना चाहिए, इसी ऑटोमोबाइल का आप लोग का आईटीआई होना चाहिए। एटीन टू ट्वेंटी ईयर्स तक, ट्वेंटी थ्री ईयर्स तक आप लोग को एज लिमिट मिल जाता है। और सर्वेयर के लिए जो है टेन पास होना चाहिए। और उसके बाद आईटीआई ट्रेनिंग है, इसमें भी मांगा है twenty two twenty eight years तक, मतलब इसमें जो है एज लिमिट बहुत अच्छा खासा दिया रखा है उन्होंने। इलेक्ट्रिशियन के लिए जो है टेन पास होना चाहिए, साथ में आईटीआई सर्टिफिकेट आप लोग का होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं कि क्या है। और इसमें देखो प्लम्बर के लिए भी, प्लम्बर के रिलेटेड आप लोग को आईटीआई के सर्टिफिकेट होना चाहिए। Eighteen to twenty three age limit. Nursing assistant के लिए जो है टेन पास होना चाहिए। इंग्लिश, मैथ, साइंस, बायोलॉजी ये सब्जेक्ट आप लोग को पास किया हुआ होना चाहिए। तो एटीन टू ट्वेंटी थ्री इसमें भी age limit. Operation theatre technician के लिए जो है ट्वेल्व प्लस मांगा जाता है। ऑपरेशन थिएटर का आप लोग का आईटीआई आना चाहिए, कौन सा भी जहाँ भी आपने पास किया है वो चल जाएगा, ठीक है। Eighteen to twenty three age limit रखा है इसमें भी, ठीक है। <clears throat> और उसके बाद आता है मतलब साइको के लिए, थेरेपिस्ट के लिए जो है टेन प्लस टू है। साइको थेरेपिस्ट कौन सा भी यूनिवर्सिटी का चल जाएगा आप लोगों का, एटीन टू ट्वेंटी थ्री। और लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए टेन पास होना चाहिए। इंग्लिश, मैथ और साइंस में आप लोग को पास करना करना ज़रूरी है, एटीन टू ट्वेंटी थ्री इसमें भी। और फार्मासिस्ट के लिए जो है टेन प्लस टू होना चाहिए और डिग्री इन डिप्लोमा फार्मेसी आप लोग को किया हुआ होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट सॉरी नेक्स्ट जो है एक्सरे के लिए जो है इसमें ट्वेल्व प्लस होना चाहिए आप लोग को, ट्वेल्व पास होना ज़रूरी है, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद क्या करना है आप लोगों को, एटीन टू ट्वेंटी थ्री मतलब एज लिमिट मिल जाते हैं। और वेटरनरी फील्ड असिस्टेंट के लिए जो है टेन प्लस टू और ये सब उसके रिलेटेड ही आप लोग को होना चाहिए डिप्लोमा। ट्वेंटी वन से ट्वेंटी थ्री ईयर्स तक एज लिमिट है। फीमेल अटेंडेंट के लिए जो है इसमें भी टेन पास होना चाहिए आपको, साथ में इंग्लिश, मैथ और साइंस पास किया हुआ होना चाहिए। Eighteen to twenty three years तक एज लिमिट मिल जाते हैं। फीमेल सफाई के लिए जो है ten plus ten pass simple होने चाहिए, आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद जो है कुक के लिए जो है इसमें भी सिंपल टेन पास मांगा जाता है, ओके। तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद हम लोग देखते हैं मेल सफ़ाई वाला। देखो इसके लिए भी टेन प्लस टेन पास होना चाहिए simple eighteen to twenty three years तक ईयर्स लिमिट। वॉशरमैन के लिए जो है टेन पास, इसमें भी सिंपल कोई भी आईटीआई नहीं मांगा है। बार बार के लिए भी simple ten pass. Equipment and boat repair के लिए जो है इसमें भी सिंपल टेन पास होने से ही आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है। और उसके बाद टेलर के लिए भी है टेन पास, उसके लिए eighteen to twenty three years तक एज लिमिट। कारपेंटर के लिए जो है इसमें भी टेन पास, इसमें भी सिंपल कोई भी नहीं मांगा है अदरवाइज, ठीक है। और उसके बाद आप लोग को फॉर्म कंप्लीट करने के बाद ही जो है पहले तो आप लोगों को क्या मिल जाता है एडमिट कार्ड साथ साथ। और इसमें देखो स्टेट वाइज दिया जाता है सब कुछ, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को स्टेट देखते हैं और आप किस कैटेगरी में पड़ता है वो देखना है। आप एस टी है, S T, S C, general और मतलब किस पोस्ट के लिए कौन कौन सा कैटेगरी के लिए दिए गए हैं वो सब आप लोग को देखते हैं। उसके बाद आप लोग जो है फॉर्म फिलअप करना है, नहीं तो आप लोग का रिजेक्ट भी हो सकता है, ठीक है। तो किस पोस्ट के लिए क्या आ, मतलब जो भी आपका स्टेट है, आपकी स्टेट में को वो पोस्ट आप जो अप्लाई करना चाहते हैं वो है कि नहीं, वो आप लोग को इंक्वायरी करना है, ठीक है। वो खुद पीडीएफ डाउनलोड करके देखना है, उसके बाद ही आप लोग अप्लाई फाइनल कीजिए, नहीं तो आप लोग खुद ही आप मतलब क्या कर सकते हैं, बैकवर्ड हो सकते हैं खुद की, ठीक है। तो थैंक यू सो मच. और इस तरह से ही assam rifles का जो मतलब वैकेंसी निकलता है और आप लोगों का सब कुछ खुद ही देखना है कि आपको कौन सा पोस्ट में आप अप्लाई करना है और आपका स्टेट में है कि नहीं और आपका कैटेगरी क्या है कि नहीं एडवर्टाइज में, ठीक है। तो यही सब कुछ देखना है, मतलब यही इतना ही था आज का ये assam rifles का रिक्वायरमेंट का डिटेल्स वीडियो। और आगे भी अगर कोई भी अगर सवाल पूछना है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you so much.